हजरत निजामुद्दीन स्थित तबलीगी मरकज में गलत तरीके से शामिल होकर देश भर में कोरोना वायरस फैलाने के आरोपित दो सौ चौरानवे विदेशी के खिलाफ बुधवार को दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने साकेत कोर्ट में पंद्रह आरोप पत्र दाखिल किया। इन पर कई गंभीर आरोप लगाए गए हैं। हालांकि इनमें से किसी को भी गिरफ्तार नहीं किया गया है। इससे पहले मंगलवार को भी क्राइम ब्रांच ने साकेत कोर्ट में 20 देशों के पिचासी विदेशी जमातियों के खिलाफ 20 आरोप पत्र दायर किए थे। शेष बचे विदेशी नागरिकों के खिलाफ बृहस्पतिवार को भी आरोप पत्र दायर किए जाएंगे। आरोप पत्र में आरोपित बनाए गए उक्त विदेशी नागरिकों पर आरोप है कि इन्होंने भारत में आने के बाद कई नियम कानून और निर्देशों का उल्लंघन करने के साथ वीजा नियमों का भी उल्लंघन किया। दिल्ली पुलिस ने इन सभी के खिलाफ महामारी अधिनियम, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट व धारा 144 का उल्लंघन आदि के तहत आरोपित बनाया गया है। क्राइम ब्रांच के अधिकारियों का कहना है कि मरकज मामले में करीब अस्सी फीसद जांच पूरी हो चुकी है। विदेशी जमातियों से पूछताछ कर आरोप पत्र दायर किया जा रहा है। मौलाना मोहम्मद साद के भी तमाम कर्मचारियों व अन्य से विस्तृत पूछताछ की जा चुकी है। लॉकडाउन के बाद पुलिस मुख्य केस में नामजद साद व प्रबंधन से जुड़े छह मौलाना समेत मरकज में सक्रिय भूमिका निभाने वाले करीब पंद्रह अन्य को गिरफ्तार कर पूछताछ की जाएगी। क्राइम ब्रांच ने मरकज में शामिल हुए नौ सौ तैंतालीस विदेशी जमातियों को ढूंढने में कड़ी मशक्कत की है। अस्पताल व क्वारंटाइन सेंटरों में विदेशी जमातियों से पूछताछ करना क्राइम ब्रांच के लिए बड़ी चुनौती थी। विदेशी होने के नाते पुलिस पर भी अधिक दबाव था कि जल्द से जल्द इनसे पूछताछ कर कार्रवाई करने के बाद उन्हें अपने देश को सौंप दिया जाए। प्रतीक शर्मा के साथ दीपक कुमार की रिपोर्ट, Punjab Kesari Delhi. यदि आप वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो कृपया पेज को लाइक कीजिए। यदि आप वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो।